और मेरे ख्याल से अभी ऐसा है कि आनंद, शांति, खुशी ये ज़माने को ज़रूरत है, सबको ज़रूरत है। और जैसे 2 घंटा 3 घंटा आप एक ही जगह जब सुनते हैं आप कि साहब आज तो बस कमाल हो गया, पंडित जी ने ऐसा बजाया कि सुबह हो गई, सबका योग करा दिया, सबका ध्यान करा दिया, आदमी संसार से हट के एक तरफ हो गया। तो योगा आप कराते रहते हैं, मतलब एक इनडायरेक्टली आप योगा कराते हैं सबको। और वो योग बहुत ज़रूरत है क्योंकि संसार में फंसे हुए हर इंसान 24 घंटे की सुबह उठते ही यहाँ फ़ोन करना, ये करना, वो करना, उससे हट जाता है। और वो सिर्फ देखता है कि बिरजू महाराज नाच रहे हैं, बस 2 घंटा में वही देखना है। तो ये योग का ध्यान है, और मेरे ख्याल से ये इनडायरेक्टली आपके समाज को कुछ ना कुछ मानसिक आपको संतुलित करता है। बस यही सबसे बड़ी विशेषता है कि लखनऊ वाले हर बॉडी के हर हिस्से को अहमियत देते हैं। कलाई कौन है, कंधा कौन है, कोहनी कौन है, वक्ष कौन है, ग्रीवा कौन है, आंखें कौन है, भमें कौन है, हर अंग उपांग को वो पूरी तरीके से देखते हैं। जैसे कई लोग सिर्फ उसके छंद को देखते हैं, हम लोग पूरे हिस्से को देखते हैं कि संपूर्ण श्रृंगार बॉडी का, जो संपूर्ण श्रृंगार से मतलब ताल और सुर से पूरे को उसके अंदर इन्वॉल्व कर देना, ये बहुत कम होता है। ऐसा है कि मेरी ज़िंदगी तो शुरू हुई लखनऊ से, और लखनऊ से मैं 3.5-4 साल की उम्र का छोटा सा एक लड़का, तालीम खाने की तालीमों में जो सुनता था मैं आवाज़ें घुंघरू की, तबले की या वगैरह, तो नेचुरली दिमाग में जब तबले की थाप और तो मैं जाता था वहाँ बैठ, चाहे कुछ खाता रहूँ कुछ भी करूँ, पर सुनता रहता था और देखता था। और अक्सर वहाँ से लौट के अम्मा को दिखाता था मैं कि अम्मा मुझको भी आता है, तो मैं गिर पड़ता था क्योंकि 3.5-4 साल का था। तो कहें जब बड़े हो जाना बेटा तब ठीक से नाचना, अभी तुम देखो सुनो खाली। तो इस तरह से हमारा समय शुरू का तो बीता। उसके बाद लखनऊ, और बेहद शौक़, पतंग का शौक़, मतलब बचपन से हमारे लखनऊ का तो मशहूर वो एक खेल था, तो अक्सर मैं उसी में फंसा रहता था। उसके बाद ये हुआ कि बाबूजी की तालीम, चाचा जी की तालीम, शंभू महाराज की, मेरे पिताजी अच्छन महाराज, लच्छू महाराज जी तो बम्बई थे और वो फिल्म्स के उसमें ज़्यादा इन्वॉल्व थे उस वक़्त। तो बाबू हमारे जब किसी को सिखाएं तो हम भी बैठ के देखते रहते थे, तो मुझे भी बड़ा मज़ा आता था कि हम भी थोड़ा सीख लें। तो वही थोड़ा बहुत हाथ पैर हिलाना तो शुरू हुआ।
पर जब मैं करीब करीब 5-6 साल का हुआ तो बाबू हमारे नौकरी करते थे रामपुर नवाब के यहाँ, और उनके यहाँ मैं नाचा हूँ करीब 6 साल की उम्र में, नवाब साहब के कोर्ट में बाकायदा। और वो मुझे बहुत प्यार करते थे और अक्सर मुझे बुलाते थे कि भाई बेटे को भी लाना साथ साथ। तो हालांकि मुझे ख़राब लगता था, रात को नींद ख़राब होती थी, तो मुझे बहुत अम्मा से कहूँ कि यही कौन सा रात को उठाते हैं मुझे बहुत रोज़ अक्सर। तो बस इस तरह से वहाँ नाचे। फिर धीरे धीरे 7 साल का हुआ, 8 साल का हुआ, फिर करीब मेरे ख़्याल से 9 साल का हुआ हूँ, 9.5 साल, तब पिताजी की मृत्यु हो गई लू लगने से, बस यही हुआ। फिर <clears throat> गर्दिश के ज़माने शुरू हुए, स्ट्रगल बहुत हुआ और काफ़ी स्ट्रगल मतलब हर तरह का, पैसे से भी हर तरह से। तो अम्मा ले लेके बेचारी हमें कभी बास बरेली, कभी जयपुर, कभी कहाँ कहाँ पर, नेपाल तक हम लोग उस ज़माने में जब 3 दिन में पैदल चलते थे, तो उन ज़माने की बात कर रहा हूँ, वो ले गई थी कि राजा साहब खुश हो जाएं, कुछ दे दें। मतलब उस वक्त इस वक्त ऐसा था कि कहीं भी 50 रुपये भी मिल जाते हैं तो समझो बहुत है खाना वाना खाने के लिए। तो अम्मा हमारी लेके कानपुर भी पहुँची। कानपुर में करीब करीब 4.5 साल में रहा, और जीजा के यहाँ बड़ी बहन थी, तो वहाँ 2 ट्यूशन किए मैंने बचपने में। और मतलब आप समझिए 11-12 साल की उम्र में क्या हम करता था काम। पर वहाँ से काम करते करते फिर धीरे धीरे बड़ा हुआ तो कपिला वात्स्यायन जी हमको वहाँ लखनऊ गई और कहने लगे बेटा कुछ करता है क्या, अम्मा से पूछा, क्योंकि दीदी जो थी हमारे पिताजी की शागिर्द, तो हमको ले आई और ला के संगीत भारत, इसका नाम था हिंदुस्तानी म्यूज़िक एंड डांस, उसमें हमको उन्होंने कहा कि भाई 6 महीने के लिए ले जाते हैं, अगर कामयाब हो गए तो आगे। तो ईश्वर की कृपा, बहुत कृपा से हमने क्या किया कि <clears throat> काम शुरू किया तो बहुत सब लोग खुश हो गए। बस 4.5 साल में वहीं रहा। फिर भारतीय कला केंद्र, भारतीय कला केंद्र से कथक केंद्र, तो दिन ब दिन सोच हमारी विचार सब बढ़ते गए और बढ़ते करते अनेकों रचनाएं मैंने की और वहाँ से नाम ईश्वर की कृपा से बहुत कलकत्ता, बॉम्बे सब तरफ होने लगा। तो कलकत्ते को मैं अक्सर कहता था मेरी माँ है कैरियर की, और पिता मेरे महाराष्ट्र माने बॉम्बे। ऐसे करके फिर ज़िंदगी शुरू हो गई और आज तक मैं उसी ईमानदारी से काम करता हूँ और सिखाता हूँ बच्चों को। देश विदेश, देश के अंदर बहुत से वर्कशॉप करता हूँ, बम्बई, कलकत्ता, पटना, लखनऊ, दिल्ली, बहुत सी जगह। तो ऐसे जीवन चलता गया। और कथक में बहुत से सुधार, यानी कि सौंदर्य क्या है कथक का, उसको मैं खुद जान सका कि कितना खूबसूरत है और हमको और क्या क्या प्रयास करना चाहिए। तो यूँ चल रहा है।
अड़चने तो थी, क्योंकि उन दिनों लड़के को कहते थे कि भाई इसको नचनिया बनाओगे या क्या करो। पर मेरे घर में तो ये रहा ना कि सब दरबार के नर्तक सारे, नवाब साहब के यहाँ, रामपुर नवाब या लखनऊ के नवाब, दरबार के ही ये नर्तक रहे हमारे बाबा वगैरह सब लोग। तो उस वक़्त तो कोई शिकायत थी नहीं, लेकिन आम तौर से जब ज़िंदगी शुरू हुई तो सब लोग वाकई में कहते थे भाई गाने बजाने वालों के यहाँ ना बैठो, ज़्यादा ख़राब हो जाओगे। उनके दिमाग में ये था कि गाने बजाने वालों के यहाँ अच्छे लोग नहीं बनते, जबकि हमारे यहाँ की तालीम में हरदम अदब, लिहाज ये सब सिखाया गया गुरु के नाते। तो हमारे यहाँ तो वैसे ही रहा। फिर ये कहा कि भगवान कृष्ण भी तो पुरुष थे और शंकर जी भी पुरुष थे भाई, तो सभी तो पुरुष थे हमारे, तो नर्तक तो सभी रहे हैं। उसके बाद दिक्कत तो हुई, लेकिन फिर लड़कियां हमारी सामने आई जब स्वराज के बाद, पढ़ी लिखी सब लोग सीखने लगे। उस वक़्त से फिर हम लोगों का एक काम शुरू हुआ और फिर स्कूल बने बहुत से, कॉन्फ्रेंसेस शुरू हुई बहुत बड़ी बड़ी, और उसमें रंगमंच मिला। तो रंगमंच के ऊपर फिर सब लोगों को आने का मौका मिला और सब लोग, मतलब सब गाने से लेके बजाने से लेके सभी लोग, उसमें सबका ही सहयोग है। परंतु रविशंकर जी ने पूरे विश्व में फैला दिया सितार, विलायत खान साहब, आमिर खान साहब, भीमसेन जी, बिस्मिल्लाह खान साहब, ये सब लोग एकदम सामने आ गए। और इन तमाम लोगों की वजह से बहुत बड़ा एक चर्चा क्लासिकल नृत्य और म्यूज़िक के लिए, संगीत के लिए होने लगा। तो उस वजह से हम लोगों का भी भला हुआ कि भाई चलो क्लासिकल एक कुछ ऐसी पद्धति है जिसको कि सीखने में कोई बुरा नहीं है, कोई ऐसा चटक पटक वाला नहीं है डांस, इसके अंदर ध्यान है, तपस्या है, रियाज है, मजबूती है। ताल और लय तो हम समझते पूरा जीवन है, क्योंकि जो लय और ताल तो एक ही नाम है, लेकिन स्वर का एक दूसरा नाम है, स्वर और ताल, ये दोनों के जोड़े हैं। ताल के बगैर स्वर नहीं, स्वर के बगैर ताल नहीं। और जिस वक्त कहते हैं कि ताल जब शुरू होती है उसी पे स्वर दौड़ता है, स्वर के साथ ताल की संगत ज़रूरी है, चोली दामन का साथ है। अगर आप सिर्फ सबके सामने आलाप करते रहें तो थोड़ी देर में आदमी ऊब जाता है। जैसे ही ताल के हल्के हल्के जर्क शुरू होते हैं तो लगता है हाँ अब कुछ शुरू हुआ। हर चीज़ में है जी, हर पूरे प्रकृति में। हाथी को हिरन जैसा नहीं दौड़ाया है, हिरन अपनी कुलाचें भरता है, हाथी अपनी चाल से चलता है। शेर को एक ज़्यादा ताकत दी है दौड़ के पकड़ने की, हर पक्षी में पर मारने की एक टाइमिंग है, पर मारता है वो टाइमिंग के ऊपर। हर चीज़ में हमें तो लय दिखाई पड़ती है, हर पेड़ की हर डालों में डांस दिखता है, हर पत्तियां हिलती हैं उसके अंदर भी डांस के अंदर अंदर हर थिरकन सुनाई पड़ती है। अगर रात को आप गौर से पत्तियों की हल्की सी हवा में उसकी आवाज़ सुने तो घुंघरू झमकते हैं। तो कहाँ आपको नाच नहीं दिखता, क्योंकि शिव ने नचा दिया सबको, पूरी प्रकृति को नचा दिया, तो फिर आप जाओगे कहाँ। तो यही कहने का मतलब है कि लय और संगीत और ताल, ये स्वर जो है ये हमारी, हम देवी उसको देवी मानते हैं स्वर को, और ताल को देवता मानते हैं, ये दो हैं। नहीं, कभी भी ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि शुरू से हमारे जो न्यू थी हमारे दिमाग में, अम्मा ने जो बाबा के प्रति, पिताजी के प्रति डाल रखा था, उससे यही लगा था कि हमारे गुरु लोग हैं। उन लोगों ने सदा ईमानदारी से बच्चों को सिखाया, बच्चों को बढ़ाया और तमाम गुरु बना दिए हम लोगों ने, एक नहीं तमाम <laughs> गुरु बना दिए जो अभी अच्छा अच्छा काम कर रहे हैं। नहीं, क्योंकि ऐसा हमारा संगीत और म्यूज़िक का ऐसा एक धुन है कि जिससे हमें किसी की चीज़ की कमी नहीं लगती है। मुझे लगता है कि यही सबसे सही है, यही मेरा ध्यान है, इसी में हमारी ज़िंदगी आगे भी खोज चलती रहेगी। क्योंकि मैं अपने आप को एक बहुत अच्छा शागिर्द कहता हूँ, गुरु नहीं कहता हूँ कभी भी, मैं शागिर्द हूँ। अच्छा, मैं एक मंथन गुरु ने मेरे दिमाग में, दिल में डाल दिया। हर सुबह मेरी जो होती है एक नई चीज़ से शुरुआत होती है, और सोचता हूँ शाम को मेरे जो शिष्य आएंगे उनको आज मैं ये सिखा दूँगा। तो पहले सीखने वाला तो मैं ही हूँ, मंथन तो दिमाग और दिल करता है, पर शिष्य तो मैं हूँ। मैंने पहले मैं सीखता हूँ, फिर मैं उनको सिखाता हूँ। तो ये निरंतर, ये लगातार बना हुआ है मेरा, ईश्वर की कृपा से बंद नहीं होता। तो इसलिए मुझे तसल्ली है कि हाँ, तो इसलिए मैं शागिर्द कह रहा हूँ अपने आप को ना, कि चीज़ बनती है उनकी कृपा से, फिर मैं याद करता हूँ, पहला शागिर्द मैं, उसके बाद सबको बांटता हूँ। वो तो देख लीजिए, यानी पिताजी के बाद जो है अछन महाराज जब गुज़र गए, उसके बाद अम्मा हमारी वही हमारी मददगार थी और मैं उनका मददगार रहा, क्योंकि अम्मा जो है हमारी उस वक़्त हरदम कहें बेटा देखो चाहे कुछ भी खाने को मिले, जो पहनने को मिले, पर तुम अपने रियाज़ को और अभ्यास को ना भूलना, जो तुम्हारे पिता ने सिखाया, चचा ने सिखाया। फिर हम उसी में लगे रहे, तो कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं हुई। उसके बाद ईश्वर कृपा से, मतलब बस में सफ़र होने के बाद फिर साइकिल भी ख़रीद ली, साइकिल से हम गाड़ी पे आ गए, और अब तो ईश्वर कृपा से बहुत कुछ है ना। मुझे गुस्सा आता ही नहीं, गुस्सा करना आता ही नहीं। <laughs> बहुत प्यार से डांटता हूँ बच्चों को, अगर डांटना भी तो मुझे सोचना पड़ता है डांटूँ कैसे। बिल्कुल सही जा रहा, क्योंकि मेरे पास कला आश्रम में इस वक्त 400 स्टूडेंट हैं, देश विदेश सब जगह के हैं, और बच्चों को बड़ी अच्छी तालीम मिल रही है। उसमें हमारे साथ खुद मेरे देखिए दो बेटे तो हमारे ही हैं, जय किशन महाराज जो कथक केंद्र में हैं, दीपक महाराज मेरे साथ हैं जो अच्छा नाचते हैं। इसके अलावा मेरे चचा के दो बेटे हैं, राम मोहन कृष्ण मोहन, वो भी काम कर रहे हैं और वो भी अच्छा खुद कर रहे हैं, बहुत बढ़िया कर रहे हैं। इसके अलावा मैंने कहा ना कि तमाम गुरु बना दिए, अच्छे अच्छे लोग बना दिए, जिसमें शाश्वती भी हैं, महुआ शंकर भी हैं, विदेश में प्रताप पवार हैं, तीरथ अजमानी, मैं नाम गिनाऊंगा तो बहुत से हो जाएंगे। अमेरिका में इस तालीम दे रहे हैं हमारे शागिर्द, और जिसके जापान में हैं जिनके खुद के 100 स्टूडेंट हैं, जापानी लोग, चाइनीज़ लोगों को भी सिखाया मैंने। तो है चारों तरफ ईश्वर की कृपा से, उससे मुझे बड़ी तसल्ली कि मैंने काम किया है। देखिए एक ही प्रोग्राम की मैं चर्चा करूंगा, इसलिए कि और भी जगह पर ऐसा हुआ, लेकिन श्री फोर्ट में जाकिर भाई थे मेरे साथ, मैं भी था। सारा श्री फोर्ट भरा हुआ, दीवालों से लोग चिपके हुए, पैसेज में बैठे हुए, और बाहर से 500 लोगों की आवाज़ आ रही कि स्पीकर लगाइए, स्क्रीन लगाइए, वरना हम तोड़ देंगे दरवाज़ा। तो साहब ये जो चाहत है, तो अब लोग तो करोड़ों हैं, अब करोड़ों में कई लोग मंदिर जा रहे हैं, कई लोग नहीं जा रहे हैं, कोई नाइट क्लब जा रहा है, तो हम काहे को कहें, कोई सिनेमा का शौकीन है, रहो, पर हमारे चाहने वाले जो हैं हमारे पास हैं, हमें उसकी बात तसल्ली है। काहे को हम पूरे हिंदुस्तान का ठेका लें भाई तुम भी ज़बरदस्ती सीखो, ज़बरदस्ती, कोई ज़रूरत नहीं। मैंने बहुत चुन के काम किया है। सत्यजीत दादा की एक फिल्म, सत्यजीत रे की शतरंज की खिलाड़ी, उसके अलावा मैंने दिल तो पागल है में एक डांस पीस था छोटा सा माधुरी का, तो मैंने कहा भाई हीरोइन शब्द क्या है, पहला सवाल था, क्या शब्द है ही नहीं, शाहरुख खान का ड्रामा है। मैंने कहा तब तो निशब्द है, तो ड्रामा है तो ठीक है, तो मैंने वो कर दिया। फिर गदर में एक गाना था, वो भी परवीन सुल्ताना तथा अजय चक्रवर्ती का गाया हुआ, तो मैंने कहा क्लासिकल सिंगर्स है तो करूँगा मैं। उस तरह से मैं फिर देवदास पर आया, जिसमें महाराज की ठुमरी, बाबा की ठुमरी थी, और उसमें दो लाइन मैंने भी गाई थी, तो वो हमने लिया। फिर इसके अलावा जो भी विश्व रूप में हमें अपने कमल हसन का, उनका भी गाना मैं हूँ राधा तेरी तू है श्याम मेरा करके, उसमें भी राधा श्याम आ गए। मैंने कहा ठीक है, बहुत बढ़िया, अच्छा शब्द है, और करने वाले कमल हसन जी हैं और बड़े ग्रेट डांसर हैं, उनको मैंने समझाया, तो कह ले मुझे करेक्ट करना महाराज, गड़बड़ न होने पाए मेरे से। तो मैंने उनको बहुत समझा और बड़े प्यार से। इन लोगों ने क्या किया कि माधुरी या कमल हसन, ये लोगों ने हमें डांस मास्टर नहीं समझा, महाराज समझा। तो सबसे बड़ी बात यह कि हमें जब महाराज समझ के काम करोगे तो मैं करूँगा। डांस मास्टर तो बहुत से घूमते हैं वहाँ, ढेर सारे। सबसे बड़ी संपदा जिसको कहते हैं कि प्रभु ने और गुरु के आशीर्वाद ने मुझे जो मेरी बुद्धि दी है अपने काम के लिए, वो इतनी बड़ी चीज़ दे दी है कि ना ख़त्म होने वाली, अंतहीन तक, जब तक जीवन है तब तक चलता रहेगा। तो इसलिए कोई हमें वो नहीं है। नहीं, इसमें कोई शक नहीं, जो आशीर्वाद है गुरु का और ईश्वर की कृपा होती है, यही दो चीज़ें मिलके इंसान को बहुत कुछ दे देती हैं। नहीं, मुझे एक वाक़या याद है बम्बई का, प्रोग्राम भजन कर रहा था मैं, प्रगटे ब्रजनंद लाल सकल सुख न, बाबा का रचना था। बाबा ने तो 5000 ठुमरी दादरा लिख दिया। वो भाव मेरा ख़त्म हो गया, मैं भगवान को झुलाते हुए चुपचाप खड़ा हो गया कि भगवान प्रकट हुए। मैं रुक गया, म्यूजिशियन चुप हो गए, ऑडियंस चुप है, न उसने रियलाइज़ किया कि ख़त्म हो गया, न मैंने रियलाइज़ किया, ना म्यूजिशियन ने। बाद में अचानक कुछ सेकंड के बाद सबने ताली बजाई, मैं भी चौंका, अरे ये तो भजन ख़त्म हो गया। तो म्यूजिशियन से लेके हम सब लोग एकदम खोए हुए थे। ऐसी कोई भावना हुई होगी, कोई ऐसा भाव हुआ होगा जिसमें हम सभी के सब वहाँ पहुँच गए। <laughs> कोई भी अपने होश में वैसे नहीं था। तो इस तरह की घटनाएं अक्सर हो सकती हैं, हो जाती भी हैं, अगर आप अच्छा मनन करने वाले इंसान हैं तो। बिल्कुल करेंगे, और सब कर ही रहे हैं, वो तो मामूली बात थोड़ी है, सभी लोग कर रहे हैं। यानी यहाँ तक कि वो तमाम नृत्य नाटिका के नाम से अनेकों रचनाएं हुई हैं, यहाँ तक कि विदेशी कहानी। और हमारा तो कहने का मतलब, किसी ने पूछा था कि रोमियो जूलियट आपने कैसे करवा दिया, मेरा संगीता शाश्वती का कंपोजिशन। इंसान, प्रेम चाइना का हो, प्रेम ब्रिटेन का हो, प्रेम अमेरिका का हो, इंसान है। और उसके अंदर उसका क्षोभ भी है, दुख भी है, जुदाई भी है, खुशी भी है, आनंद भी है। तो भाई इंसान तो इंसान है, चाहे कहीं का है। तो कहने का मतलब है कि अगर वहाँ पर तबला सारंगी बज जाता तो मैं कहता रोमियो जूलियट जो राधा कृष्ण खड़े हैं, तो वो मुझे नहीं छूटते, वो किसी रूप में दिखते ही मुझे। ये नाद ब्रह्म है, नाद के ब्रह्म के टूटे हुए छोटे छोटे टुकड़े होते हैं जिसमें आवाज़ होती है, रोज़ की भाषा नहीं होती है। ना हम हैं ना तुम हो, ना ये है ना वो है, ना लेना है ना देना है। निस्वार्थ कृतधेन कृत कृततानता कथक दिन धगतिट दिनान धगतिट गिधन नगद धगतिट धिगिट तानता कृत धगन धगतिट धिगिट दान दा दान दा धान दा दान दा।
ये धान धा धान धा ध्यान ही था जो प्रभु का, या अपभ्रंश होके ध्यान हो गया, तो धान से वो ध्यान से ध्यान हो गया। पर ये बिल्कुल अगर यही इन बोलों से आप शिव की पूजा करते हैं तो ये महामंत्र है। तो ये कहने का मतलब है कि उसमें हमें कोई शक नहीं है। मतलब मैं तो शागिर्दों को कहता हूँ भगवान के सामने खड़े होकर दो टुकड़े बोल लो, फल वही मिलेगा, शांताकारम भुजगशयनम का, कोई ज़रूरत नहीं बोलने की, ऐसा।